सीएम योगी ayodhya पहुंचे। आपको तीन तस्वीरें सबसे पहले दिखाते हैं। सीएम योगी ने ayodhya में एयरपोर्ट के निरीक्षण से पहले रामलला के दर्शन किए, हनुमानगढ़ी में जाकर पूजा अर्चना की और केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ जाकर एयरपोर्ट का निरीक्षण भी किया। ये तीन तस्वीरें मैं आपको दिखा रहे। तीसरी तस्वीर में केंद्रीय मंत्री जनरल वी के सिंह को भी आप तस्वीरों में देख सकते हैं।
रामायण सर्किट के तहत ayodhya को विकास की नई ऊंचाइयों तक ले जाने की कवायद जारी है। ram mandir के अलावा पूरी ayodhya को कैसे संवारा जाए, इसके लिए विजन दो हज़ार इक्यावन के तहत काम हो रहा है। विजन दो हज़ार इक्यावन के तहत तीन लक्ष्य तय किए गए हैं। पहला लक्ष्य है ayodhya को सनातन परंपरा के मुताबिक आध्यात्मिक केंद्र के रूप में विकसित करना। दूसरा लक्ष्य है ayodhya को वैश्विक पर्यटन स्थली के रूप में विकसित करना, जबकि तीसरा लक्ष्य है ayodhya को विकास के क्षेत्र में आत्मनिर्भर शहर के रूप में विकसित करना। विजन दो हज़ार इक्यावन का तीसरा लक्ष्य है बदलती ayodhya की नई पहचान। यहां बन रहा इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी है, जिसका काम तेजी से चल रहा है। ग्यारह सौ पिछहत्तर करोड़ रुपए की लागत वाला ये एयरपोर्ट भी पूरी तरह से राम में होगा। अगले साल बाईस जनवरी को ram mandir में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा से पहले श्री राम एयरपोर्ट से उड़ानें शुरू हो सकती हैं। ayodhya दौरे पर पहुंचे सीएम योगी ने श्री राम एयरपोर्ट का निरीक्षण किया। उनके साथ नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया और राज्य मंत्री जनरल वी के सिंह भी मौजूद थे।
प्रधानमंत्री मोदी जी के निर्देश पर राज्य सरकार ने जो प्रस्ताव केंद्र सरकार को भेजा, हम सब आभारी हैं कि आज उसे भारत सरकार ने अपनी सहमति दी और आठ सौ इक्कीस एकड़ लैंड राज्य सरकार के द्वारा उपलब्ध कराने के उपरांत एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा नए एयरपोर्ट के निर्माण की कार्रवाई युद्ध स्तर पर चल रही है।
ram mandir निर्माण की शुरुआत के साथ ही ayodhya के चौतरफा विकास के लिए खास प्लान बनाया गया है और उसी प्लान के तहत कई काम पूरे हो चुके हैं तो कई योजनाएं आखिरी चरण में हैं। ayodhya में airport, bus station, railway station सभी आधुनिकता के नए अध्याय का हिस्सा हैं। प्रभु श्री राम की रामनगरी राम राज्य की परिकल्पना को साकार कर रही है। भगवान के मंदिर में विराजमान होने से पहले ayodhya में सब कुछ राम में है। Bureau report, Zee Media.
तो श्री राम एयरपोर्ट लगभग लगभग तैयार है, नब्बे फीसदी काम हो चुका है। इंटरनेशनल एयरपोर्ट विश्व स्तरीय होगा, सुविधाओं से लैस होगा एयरपोर्ट। पंद्रह दिसंबर तक एयरपोर्ट का काम पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। ram mandir से पहले हवाई सेवा शुरू करने का लक्ष्य है। एक सौ साठ यात्रियों की क्षमता वाले घरेलू विमानों को मंजूरी के बाद दुनिया भर के विमानों के उड़ान की इजाजत यहां पर मिलेगी। ram mandir के पत्थरों से बना है श्री राम एयरपोर्ट और जो एयरपोर्ट है, एयरपोर्ट की बिल्डिंग है, वो ram mandir से ही मिलते जुलते दिखाई देती है।